दुनिया भर में agricultural industry काफी तेजी से आगे बढ़ रही है। ज्यादा efficiency और तेजी से काम करने के लिए दुनिया भर में नए नए machines बन रहे हैं। भले हमारे भारत में इन machines का use नहीं होता है, लेकिन हम हमारे देश के किसानों को खेती की नई दुनिया दिखाकर उन्हें प्रेरित करना चाहते हैं। इसलिए इस video में हम आपके सामने पेश कर रहे हैं दुनिया भर के सबसे आधुनिक खेती की machines, Moty pumpkin seed harvesting. कद्दू का नाम सुनकर भूख तो लग गई होगी ना, तो चलो चलते हैं कद्दू की खेती में। लेकिन मॉटी ने बनाया ये machine कद्दू कटाई नहीं कर रहा है, बल्कि ये कद्दू के बीजों को निकाल रही है। हाँ, कद्दू नहीं, सिर्फ उनकी बीजें। इस खेती में कद्दू ही नहीं बल्कि सिर्फ कद्दू के बीजों की खेती हो रही है। कद्दू के बीजों की क्वालिटी और वजन को पूरे कद्दू से बाकी हिस्सों से ज्यादा महत्व दिया जाता है। यहाँ कद्दुओं को रोलमेक्स पंपकिन प्लांट नाम की इस machine में एक लाइन में लगाया जा रहा है। इस machine के सामने दो रोलर्स है। एक रोलर कद्दू को उसके पौधे से अलग कर रहा है और दूसरा रोलर कटे हुए कद्दू को हल्के से धोकर एक लाइन में लाता है। बाद में अगला काम पंपकिन पिकअप का है, जो एक हाइड्रोलिक व्हील है जिस पर इस तरह के नुकीले खीले लगे हैं। ये खीले कद्दू को बिना नुकसान पहुंचाए उनमें होल्स करके उन्हें ऊपर भेजता है। ऊपर आने के बाद कद्दू के अंदर के ये बीजों को बिना नुकसान पहुंचाए इन कद्दू को तोड़ा जाता है। बाद में machine के जरिए बीजों को बाकी कद्दू से टुकड़ों से अलग किया जाता है। अंत में बाकी के कद्दू के टुकड़ों को खेत में समान रूप में बिखराया जाता है ताकि अगली फसल अच्छे से उगे। एग्रोबॉट स्ट्रॉबेरी हार्वेस्टर। भविष्य में हमें टर्मिनेटर के स्काईनेट से नहीं बल्कि स्ट्रॉबेरी नेट से डरने की जरूरत करने वाली है। इस machine का नाम एग्रोबॉट ई सीरीज है। ये ऑटोमेटिक स्ट्रॉबेरी हार्वेस्टर machine है जो एडवांस ग्राफिक प्रोसेसिंग का यूज करके फल पके हैं या नहीं ये चेक करता है। जैसे आप देख ही सकते हैं कि इस machine के सारे 25 हाथों पर कैमरे लगे हैं। ये कैमरा फल को स्कैन करके इनके साइज और कलर को चेक करते हैं। रोबोटिक हाथ पर ग्रिपिंग और कटिंग Machines भी लगे हैं जो फल को बिना छुए काट कर उन्हें कंटेनर में रखते हैं। इन्हें पॉली हाउस के अंदर या फिर खुले आसमान में दिन हो या रात कभी भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यह machine 20 एकड़ में खेती को 3 दिन में हार्वेस्ट कर सकती है। लेकिन इस हाईटेक फ्यूचरिस्टिक machine के मैकेनिज्म के बारे में कोई भी जानकारी अब तक रिलीज नहीं हुई है और होगी भी नहीं, क्योंकि इन्हें दुनिया भर के सारे स्ट्रॉबेरी मेकर से जो फंडिंग मिली है, जो इस machine के मैकेनिज्म को वायरल करके खुद के पैरों पर कुल्हाड़ी मारेगा। भाई ये फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है, एग्रीकल्चर मार्केट इनके हाथ में आ सकता है। इस machine के क्रिएटर जियोन ब्राउ ने बताया था कि इस machine को बनाने में उन्हें 10 साल का समय लगा था। आर्गाइल्स F eight T four. Generally खेत में तरबूजों को हाथ से जमा किया जाता है, लेकिन इन भारी भरकम फलों को जमा करने का एक आसान तरीका भी है। इस machine का नाम एफ एच टी फोर है, जिसे आर्गाइल्स ने बनाया है। ये एक ट्रोल machine की तरह है जो ट्रैक्टर से जुड़ी रहती है। यह machine भारी भरकम तरबूजों को उठाकर दूसरी जगह रखकर पैकिंग में मदद करती है। इस machine के हाथ 57 फीट तक फैले हैं और इसके ऊपर बहुत ही सारे रबर के बड़े कफ्स भी लगे हैं।
ये कप एक कन्वेयर बेल्ट के जरिए तरबूजों को एक जगह से दूसरी जगह रखते हैं। जब तरबूजे एक ट्रैक्टर के पास पहुंचते हैं तब ये फल एंगल के साथ नीचे गिरते जाते हैं। जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि फल नीचे गिरते वक्त रबर के कप इस तरह से बेंड होते हैं ताकि फल को नुकसान ना पहुंचे और उनकी क्वालिटी भी अच्छी रहे। इस तरह के एक एक तरबूजे को खेत से ट्रैक्टर तक बिना लाए इन्हें आसानी से स्टोर किया जा सकता है। ये मशीन एक मिनट में 90 तरबूजों को ट्रैक्टर में रख सकती है। आपका तो पता नहीं, पर इसे देखने पर मैं तो चौंक गया हूँ। बॉसलेट कॉर्न पिकर नाम की ये मशीन छोटे किसान के लिए बड़े काम की चीज है। जैसे कि आप जानते ही होंगे कि छोटे मशीन में अनलोडर को चलाने की क्षमता नहीं होती है, लेकिन इस मशीन में अनलोडर को एक छोटे कन्वेयर बेल्ट से बदला गया है। ये मशीन डेढ़ एकड़ के खेत में भुट्टों को एक घंटे में जमा कर सकती है और प्रोडक्ट लॉस रेट सिर्फ दो परसेंट ही है। मशीन के सामने लगा पिकर फसल को नीचे काटता है ताकि वो सिर्फ भुट्टा और फसल ही उनके हाथ में आए। मशीन के सामने लगे पिकर में एक रोलर भी लगाया है जो फसल और भुट्टे को अलग-अलग करके भुट्टे को कन्वेयर बेल्ट में भेजता है और फसल जमीन पर फेंक देता है। क्यों अमेजिंग मशीन है ना? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा कि आपको इसके बारे में कैसा लगा। ऑटोमैक सीरीज 9000। ऑटोमैक कंपनी में स्थित इटालियन लोगों ने हरी सब्जियों को काटने का तरीका ही बदल लिया है। इन्होंने बनाए इस मशीन का नाम 9000 फॉरगिला है, जिसकी डिजाइन बहुत ही जीनियस और बहुत ही सिंपल है। जनरली लोग हाथों से सब्जियों को काटते हैं, लेकिन इस मशीन में लगे कन्वेयर के नीचे एक छोटी आरी लगी है जो सब्जी को जमीन से थोड़ी ऊंचाई पर काटती है। वहाँ साथ में घूम रहा ये कन्वेयर बेल्ट भी आगे बढ़ता है। पूरी मशीन आगे बढ़ने की वजह से सब्जियां अपने आप कन्वेयर बेल्ट पे आ जाती है। बाद में ये बेल्ट सब्जियों को ऊपर लोगों के पास भेजता है। वहाँ के लोग बेल्ट के नीचे बक्सों को रख के सब्जियों को बड़े आसानी से भर लेते हैं। इस पूरे प्रोसेस में ताज़ी सब्जियां आधे से भी कम समय में भरकर तैयार रहती है। शायद इसे देखने के बाद आप सब्जियां आसानी से खा पाएंगे। ऑटोमैक सीरीज 8200। ऑटोमैक सिर्फ छोटी सब्जियों पर ही नहीं रुका, उन्होंने पिछले मशीन का डिजाइन यूज करके नई मशीन भी बनाई है। इस मशीन के कन्वेयर बेल्ट की शुरुआत में एक बड़ी आरी लगी है जो बड़ी सब्जियों को जमीन से थोड़ा ऊपर काटती है। यह आप देख ही सकते हैं कि कैसे आरी इन बड़े सब्जियों को कितने आसानी से काट रही है और मशीन आगे बढ़ने के वजह से सब्जियां कन्वेयर बेल्ट पे आ रही है। इस मशीन में लगे चार सिलेंडर डीजल मोटर के साथ ये 4.8 किलोमीटर तक की सब्जियां एक घंटे में काट सकता है। स्लूटर फैसिलिटेटर इस बड़े मशीन की तरफ देखकर क्या आप बता सकते हैं कि ये क्या कर सकती है? हार गए ना। इस मशीन का नाम है श्लूटर फैसिलिटेटर। इंग्लिश में इन्हें सिर्फ फैसिलिटेटर ही कहते हैं। इस मशीन को अलग-अलग प्रकार के मूवमेंट के लिए बनाया गया है। लोग इन्हें हाथों पर चढ़ाकर पेड़ के अलग-अलग ऊंचाई पर पहुंचाकर फलों को तोड़ते हैं। इस मशीन के हाथों पर लगे बास्केट में इतनी सारी जगह रहती है कि उसमें एक इंसान तक बैठ सकता है और ये लोग इन बास्केट की ऊंचाई इनके पैरों के नीचे लगे पेडल के जरिए कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरह के वर्कर उनके हाथ का इस्तेमाल सिर्फ फल तोड़ने के लिए करते हैं। इस मशीन में एंटी कोलिजन सिस्टम भी लगी है ताकि वर्कर्स एक दूसरे से ना टकराए। फल तोड़ने के बाद वर्कर्स उन्हें बास्केट में लगे कन्वेयर बेल्ट में डालते हैं, जो इन फलों को बड़े स्टोरेज में डालकर बाद में उन्हें खाली बैग्स में भरते हैं। और यहाँ वर्कर्स को सिर्फ तोड़ने का काम ही रहता है और काम काम में वर्कर्स मोबाइल को भी भूल जाते हैं। इस मशीन से ज़्यादा एफिशिएंट तो कोई मशीन हो ही नहीं सकती। ऑक्सबो ग्रेप हार्वेस्टर। खेत में एक जगह बैठकर कुछ भी नहीं किया जा सकता, लेकिन ऑक्सबो 6220 वाइन ग्रेप हार्वेस्टर के साथ चीज़ें थोड़ी आसान हो जाती है। यह आश्चर्यकारक और अविस्मरणीय मशीन अंगूरों को तोड़ने के लिए एक भी ब्लेड का इस्तेमाल नहीं करती है, लेकिन ऐसा कैसा संभव है? जरा मशीन के नीचे तो नजर डालिए। यह अंगूर के बेल को नीचे से हिलाती है और मशीन के ऊपर का हिस्सा भी इन बेल को ऊपर से हिलाता है। इतना ज्यादा हिलाने से अंगूर नीचे एक प्लेट पे गिरता है। बाद में ये प्लेट्स अंगूरों को बकेट कन्वेयर में भेजते हैं। एक बार मशीन के अंदर जाने के बाद एक फैन सिस्टम के जरिए हरी पत्तियां और बाकी के कचरे को अंगूरों से अलग किया जाता है। बाद में इन्हें डी स्टीमर में भेजकर अंगूरों को और उनके तने को अलग किया जाता है। फिर इन्हें एक कन्वेयर पर भेजकर बाकी का बचा कचरा भी अलग किया जाता है। अंत में सारे अंगूर एक कन्वेयर बेल्ट के जरिए एक बड़े कंटेनर में स्टोर किए जाते हैं। दुनिया भर में ऐसी एडवांस मशीन होने के बावजूद भी लोग अभी भी हाथों से अंगूरों को तोड़ रहे हैं। कुछ जगह इन बेल के नीचे का अंतर कम होने की वजह से वहाँ ट्रैक्टर भी नहीं पहुँच पाते और फ्रांस में कुछ जगह पे अंगूरों के कटाई के लिए मशीन का इस्तेमाल करना सख्त मनाही है। इनके लिए सबसे बड़ा झटका कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि वाइन बनाने के लिए वहाँ बहुत तादाद में इनकी खेती की जाती है। John Deere DB one two zero. हमारे वीडियो का कोई मतलब ही नहीं है जब तक हम इस मशीन को आपके सामने नहीं रखते हैं। आप यहाँ दुनिया की सबसे बड़ी बीज बोने वाली मशीन की तरफ देख रहे हैं, जिसका नाम है जॉन डियर डीबी 120। इस मशीन की लंबाई 120 फीट है, जिसमें 48 रोलर एक दूसरे से 30 इंच के दूरी पर खड़े हैं। हर लाइन में एक सीड हॉपर लगा है जो बीजों को एक डिस्क बेल्ट में भेजता है। ये डिस्क बेल्ट इन्हें एक एक करके अलग-अलग करता है और उन्हें बाद में एक सेंसर की तरफ भेजता है। ये सेंसर सारे बीजों को गिनकर उन्हें प्लांटर में भेज देता है। उसी समय एक डिवाइस वहां जमीन में गड्ढा कर कर इन बीजों को एक जैसे दूरी पर डालकर दूसरा डिवाइस उन पर मिट्टी डाल लेता है। ये मशीन एक घंटे में 100 एकड़ के खेत को पेरने की कैपेसिटी रखता है, जो लगभग 76 फुटबॉल ग्राउंड जितनी जगह है। अगर ये इंप्रेसिव नहीं लगता है तो ये जान के आप चौंक जाएंगे कि यह इकलौती ऐसी एग्रीकल्चर मशीन है जिसका जिक्र विकिपीडिया में किया है। इस मशीन की प्राइस तीन लाख पैंतालीस हजार डॉलर से शुरू होती है। प्राइस थोड़ी ज़्यादा है, पर ज़्यादा खेती वाले लोगों के लिए काफ़ी फायदेमंद भी है। वुल्फ बाइंड लोडर एन सेवेंटी होप इसका इस्तेमाल बियर बनाने के लिए किया जाता है, लेकिन क्या आपको पता है कि इनकी कटाई कैसे होती है? इस मशीन का नाम है वुल्फ बाइंड लोडर।
हाँ, आपने सही सुना, बेल वाला वाइन नहीं, सिर्फ बाइन। बाइन उन्हें कहा जाता है जो खुद की जड़ों को दूसरे चीजों पर लगाकर बढ़ते हैं। ऐसे पौधे हमारे भारत में बहुत ही कम तौर पर पाए जाते हैं। इस प्रकार के खेती में एक फ्लेक्सिबल तार को ऊपर से जा रहे वायर पर एक हुक के जरिए लटकाया जाता है और इन खड़े तारों पर होप्स की बेल बढ़ती रहती है। जब कटाई का समय आता है तब इस मशीन का एक हाथ नीचे से तार को पकड़कर खींचता है। बाद में तार इस हाथ में फंसकर पूरे बेल को ट्रक में भर लेता है। ऐसा करते वक्त ऊपर एक हुक से लटका हुआ ये तार छूटकर नीचे आ जाता है। इस पूरे प्रोसेस को कुछ इस तरह से बनाया है कि कटाई के दौरान ऊपर लगे तार के हुक ढीले हो जाए। इस तरह से कटाई का काम आसानी से हो जाता है। वेजिटेबल बेड फ्लेमर। आप बेड में कितने भी हॉट हो, लेकिन आप इस बेड फ्लेमर का मुकाबला नहीं कर सकते हो। वेजिटेबल बेड फ्लेमर जनरली एक प्रोपेन टैंक है जो बहुत सारे नोजल्स और टूल बार से जुड़ा रहता है। जब इन्हें खेत में चलाया जाता है तब यह जमीन में स्थित पिछले फसल के बीजों को पूरी तरह से मार देता है और किसी भी प्रकार के पेस्टिसाइड्स और हर्बिसाइड्स की इसमें ज़रूरत भी नहीं गिरती। प्रोपेन का यूज़ करने की वजह से ज़मीन पर भी किसी प्रकार का अफेक्ट नहीं होता है और फसल को नुकसान भी नहीं पहुंचता है। रेड ड्रैगन ने बनाया बेड फ्लेमर जनरली हर एकड़ के हिसाब से 15 से 27 लीटर प्रोपेन यूज़ करता है। इसकी प्राइस किसी भी प्रकार के पेस्टिसाइड्स और हर्बिसाइड से काफ़ी कम है। हे दोस्त, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो आपके लिए एक जिम्मेदारी बनती है कि हमारे देश के किसानों तक ऐसे वीडियोस और ऐसी टेक्नोलॉजी पहुँचने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि ये वीडियो शायद किसी किसी किसान की ज़िंदगी बदल दे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अब तक देखिए लेफ्ट या फिर राइट, बाय।